सेल्फ-हीलिंग के लिए ही सर्च कर रही थी, तब मुझे ओशो ज़ेन क्लासेस मिली फेसबुक पर, तभी मैंने हीलिंग पर्पस से ही एनरोल कर लिया। प्रोफेशन कुछ नहीं सोचा था। रजनी, इसमें बस मैं एक ही चीज़ कहूँगा, हीलिंग जो है अपनी इंपॉर्टेंट है, दूसरे की नहीं। दूसरे की हीलिंग के लिए मत सोचना, अभी दूसरे की सर्विस के बारे में मत सोचना, अभी तुम्हें अपने अपने ऊपर काम करना है। क्योंकि कितने लोग जो हैं हीलिंग में जो है गए हुए हैं और वो सोचते हैं कि वो दूसरे को हील कर, कर भी देते हैं। ऐसी बात नहीं कि उनके प्रभाव नहीं पड़ते, हीलिंग का प्रभाव पड़ता है, लेकिन उस हीलिंग के कारण जो है उनको पता नहीं चलता कि वो अपने ऊपर जो है कहीं ना कहीं एक, एक अननोन जो है कर्मा जो है वो इकट्ठा कर रहे हैं। वो सिंपली जो है ऊपर की जो प्रॉब्लम है उसको मिटाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जो उसका कॉज है उस कॉज को जो है नहीं मिटाया जा रहा। अगर आपको सर में दर्द है और आपने दवाई खा ली तो ठीक है, सर का दर्द तो चला जाएगा, लेकिन आपने कॉज जानने की कोशिश नहीं करी कि सर में दर्द क्यों हो रहा है आपके। और अगर आपने उस कॉज को नहीं मिटाया, उसकी रूट कॉज को नहीं मिटाया, तो उसके कारण जो है आपकी लाइफ में वो, वो जो दर्द है अब वो और बड़ा होके निकलेगा किसी और फॉर्म में। इसलिए जब हमारे जीवन में जब कोई पेन, तकलीफ या बीमारी से जब हम गुजर रहे होते हैं, इंपॉर्टेंट ये होता है कि उससे चुपचाप कहीं ना कहीं अगर हम गुजर जाते हैं तो हमारा बहुत कर्मा जो है उसमें कट जाता है। तो हीलिंग के साथ मैं थोड़ा सा क्लैरिटी आपको देना चाहता हूँ रजनी, कि बहुत लोग जो है हीलिंग के अंदर जाते हैं और हीलिंग में जाकर जो है अपने लिए जो है मुसीबत खड़ी कर लेते हैं। अपनी लाइफ में जो है एक बहुत गहरी कंफ्यूजन उनके अंदर क्रिएट कर जाती है, क्योंकि जाने अनजाने आपने जो है उस आदमी का जो कर्मा है वो आपने अपने सर ले लिया। हीलिंग अगर आप मुझसे पूछोगे तो वो सजेस्टेड नहीं है। अगर हीलिंग करनी हो तो खुद की हीलिंग ही करो, दूसरे की ऊर्जा के अंदर जो है मत प्रवेश करो, क्योंकि दूसरे की ऊर्जा के साथ प्रवेश करोगे तो उसके जो प्रभाव है वो सारे के सारे जो वो जो आपने ऊपर का जो आपने मिटाया उसका, वो आपको कहीं ना कहीं झेलना पड़ता है, क्योंकि आप कहीं ना कहीं नेचर के साइकिल के बीच में आए, आपने जो है उसमें दखलंदाजी करी, और नेचर के साथ जब आप दखलंदाजी करते हो तो फिर उसके जो है बहुत दुष्परि जो परिणाम जो हैं उसको आपको झेलने पड़ते हैं। अभी मैंने बात करी थी मूवीज़ की, उसी तरह से एक मूवी है, अगर आप देख सको तो देखना, मूवी का नाम है वाइट नॉइस। इस वाइट नॉइस में मूवी के अंदर जो मूवी का जो हीरो है वो दूसरों की मदद करता है। वो उसमें दिखाया है कि जैसे कि फॉर एग्जांपल उसमें दिखाया है कि एक लड़की, एक छोटी लड़की जो है कार के नीचे आने वाली है और उसको जैसे पता चल जाता है, उसको पता चल जाता है कि वो उस बच, उस बच्ची को बचा सकता है और वो कहीं ना कहीं आउट ऑफ द वे जाके उस बच्ची को जो है बचाता है। बचा तो लेता है, लेकिन जैसे कि उस लड़की की जो नियति है उसके बीच में वो आ गया कि जैसे जो मृत्यु जो आ रही थी उस, उस छोटी बच्ची की, तो उसमें जैसे उस बच्ची का ही भला था, क्योंकि वो मृत्यु जो है कहीं ना कहीं उसकी बहुत अच्छी थी एज कंपेयर टू उसके लाइफ को बचाने के बजाय। क्योंकि आगे फिर हमें मूवी में पता चलता है कि फिर वो और बदतर तरीके से जो है वो लड़की मरती है। वो सिंपली एक तरह का जो है आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। किसी के जीवन के जो कर्म है, किसी के जीवन के जो प्रभाव हैं जो आपके उसके साथ हो रहे हैं, आप उसको मिटा नहीं सकते। उसके लिए वो ही वो कुछ करे तो कुछ कर सकता है। और अगर आप बीच में आओगे तो आप कहीं ना कहीं उसके कर्म के जो है उसके हिस्सेदार हो जाते हो, आप उसके जो है उसके पार्टनर हो जाते हो। तो उसको जो झेलना पड़ा वो आपको भी झेलना पड़ता है। इसलिए उन सभी लोगों के लिए मेरा मैसेज है जो लोग हीलिंग करते हैं कि हीलिंग की एक्टिविटी से जो है मैं कहूँगा आपको प्योरली अगर आप इसको इससे दूर हट सकते हैं तो हटिए। हीलिंग प्योर सेल्फ हीलिंग करिए, और जब तक कि आप एक गुरु की अवस्था में नहीं हो जाते तब तक हीलिंग में मत घुसिए। जिसका ये अर्थ होगा कि, और गुरु भी बहुत सिलेक्टेड वे से जो है किसी की हीलिंग करता है, सिर्फ उन लोगों की हीलिंग करता है जिनका कर्म जो है, जिसको लगता है कि बहुत ज़रूरी है, जिसका वो कर्म जो है जिसका हटाता है, उसको खुद झेलना भी पड़ता है उस कर्म को। और गुरु झेल सकता है, आप कहाँ से झेलोगे? आपके ऑलरेडी आपके ऊपर इतने बोझ हैं। सो, इस चीज को थोड़ा समझो, सेल्फ हीलिंग में लगो। एक मेरी एक वीडियो भी है जो मैंने मेरे YouTube चैनल में आप देख सकते हो, हीलिंग नाम है उसका, ओशो ज़ेन से रिलेटेड वीडियो है, जिसमें बहुत गहरे में एक्सप्लेन किया है कि हीलिंग को किस तरह से करें और हीलिंग को करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए, उसके प्रभाव, दुष्परिणाम सब कुछ उसमें बताया गया है। वो वो देखिए, उससे क्लैरिटी आएगी आपको।